देश भक्ती के जज़वे से ओतप्रोध है ये फिल्म और अगर आपने ये नहीं देखी तो समझो आपने कुछ नहीं देखा तो आज रिव्यू करेंगे फिल्म सरडार उधम को जो बेस्ट है सरदार उधम सिंग के जीवन के उपर और आपको पता है कि सरदार उधम का देश के लिए कितना योगदान रहा है आपको बता दें कि जो जलियां वाला बाग का कांड था उससे आप सभी परिजित होंगे और अगर जो परिजित नहीं है वो ये फिल्म जरूर देखें और अपने जो बच्चे हैं उनको भी इस फिल्म को जरूर देखाएं क्योंकि ये फिल्म बहुत कुछ कहती है और इसके जो नरदेशक हैं वो सुझीत सरकार हैं जिन्होंने काफी लंबे समय से इस प्रोजेक्ट के उपर काम किया और अब इसको दर्शकों के सामने लेकर आए हैं और उनका काम कमाल का है तो अब बात करते हैं इसकी स्टोरी लाइन पर तो सात्यों स्टोरी लाइन के बारे में कहने की जरूरत नहीं है आप सब को पता है कि जो जनरल डायर हैं उन्होंने किस तरहें से हजारों लोगों के उपर जलियां वाला बाग में किस तरहें से फाइरिंग करवाई थी वो सब वाक्या इस फिल्म में देखने को मिलेगा और इस तरहें से उसका बदला लेने के लिए उधम सिंग क्या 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 करते हैं वो सब आप इस फिल्म में देख पाएंगे बाकी संगर्षों से भरी जिंदगी रही है उधम सिंग की औ पूद गई थे और अपनी जान बचाने के चक्कर में जलियाँ वाला बाग में जो कुआ है उसमें कूद गई थे और उस भगदर में हजारों लोग मौत के घाट उतर गई थे और इसी को लेकर जो एक-एक सीन है उसके उपर बारिकी से काम किया गया है और विक्की कोशल ने क कमाल की एक्टिंग की है और अपने रोल को एकदम जस्टिफाई किया है बाकी अगर बात की जाए सिनेमेटोग्राफी की तो सिनेमेटोग्राफी भी कमाल की है जो लंडन के शोट्स है या जलियाँ वाला बाग के शोट्स है वो कमाल के हैं और जो बीजेम है वो अच्छा ह फिल्म के साथ relate करता है और अब बात करते हैं इस फिल्म की duration की तो साथियो फिल्म की जो आवधी है वो पौने तीन घंटे के करीब की है और इसे थोड़ा सा कम किया जा सकता था क्योंकि जो first half है वो काफी slow हो जाता है और जो last के 50 minute हैं वो कमाल के हैं वो सब पैसा वसूल कर देते हैं तो कुल मिलाकर ये एक अच्छी फिल्म है जिसे पूरे परिवार के साथ देखना बनता है विशेशकर जो बच्चे हैं उनको ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए कि किस तरहें से हमारे जो लिजेंट थे उन्होंने देश के लिए क्या क्या किया वो सब आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा तो साथियो ये था मेरा रिव्यू फिल्म सरदार उधम को लेकर बाकी आपकी इस फिल्म के बारे में क्या राय है हमें कमेंट सेक्षन में बताएं आपसे फिर मुलाकात होगी तिल देन, टेक कियर, बी सेफ, प्लीज दू लाइक, सब्सक्राइब, शेर और कमेंट, फिल मिताओ यूट्यूब चैनल, आव नाइस टे, जै हिंद